सबनिशाद राच के नामपर है सरदा लों के युप फ्री भोजन की विवस्ता यूपमें एम माता सब्री भोजनाले से ब्राप्त होता है बैर और वाईयों आज आप युकिया हमें जाएंगे एक नए युद्या खायक सास होगा और इस नहीं अयुद्ध्या के लिए आज हम सब को मोदी जी को हिर्दे से अन्यवाद देना चाहिए और इसलिए मैं आज आपके पास आया हूँ कि पैन और भाईयों भारती, जंता, पार्टी और एंडी देश का सम्मान बढ़ा रही है देश की सुरक्सा के लिए कारे कर रही है देश के अंदर संब्रिदी के लिए विकास के लिए विरासत के लिए गरीब कल्यान के लिए कारे कर रही है तो दूसरी और ये कांग्रेश और आर जेडी का गड़बंदन एक गड़बंदन एक इसका उतेश से क्या है गड़बंदन का उतेश से है कि सत्ता प्राप्त करना मिल करके लड़ना और जीत करके लूटना लूटने की क्या स्वतंतरता देंगे अब इनको कता ही देना है बिहार को जेडियू और बीजेपी की सरकार ने जिस अराजगा से उबारा है आज बिहार को धर नहीं जाने देना है बैन और भाईयों मैं तो आप से कहने के लिए आया हूँ मैने फेस्टो में आप देखिए मोदी जी ने कहा है हम आत्म निर्वार और विक्सित भारत बनाएंगे लेकिन कांग्रेस और इनके सयोगी क्या कहते हैं बिहार में लालू जी कहते हैं कि सभी ओबी सी का आरक्षन मुसल्मानों को दे देना चाहिए क्या मिलना चाहिए क्या और कांग्रेस का मेने फेस्टो कहता है क्या उनों सुचित जाती जन जाती और पिछड़ी जाती कि आरक्षन का लाब इन से काट करके मुसल्मानों करेंगे क्या आप इसको स्विकार करेंगे क्या और बैन और भाईयों दूसरी खतरनाक बाद जो इन्होंने कही है वो कही है जब राहुल गांदी से पूछा गया कि भई गरीबी के लिए क्या करेंगे क्योंकि मोदी जी ने तो दस वर्स में पचीस करोड लोगों को गरीबी रेखा से उभारा है मुक्त किया है खुसाल जीवन की और मुक्त उन्हें आगे बढ़ाया है तो राहुल जी कहते हैं एक जटके में गरीबी हटा देंगे का कैसे उन्होंने कहा मैं हर एक परिवार की संपत्ति का सर्वे कराऊंगा और सर्वे करा करके उसमें वरासट टैक्स लगाऊंगा बैन और भाईयों वरासट टैक्स का मतलब आप समझे ये वरासर टेक्स का मतलब है आपके बापदादों की आपके पूरवजों की जो संपत्ति होगी उसमें से आधी संपत्ति ये लोग ले लेंगे और आधी संपत्ति लेने के बाद फिर उनको पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगला देश से जो घुस पैटिये भारत के अंदर आये होंगे उनको बंदर मांट करेंगे आप मुझे बताईए आपके पास दो कमरे का घर है आपके पिताजी ने, आपके दादा ने बना करके दिया है और वो दो कमरे के घर में एक में आप रहें, एक कमरे में आप रहें एक कमरे में जबर्दस्ती किसी मुसल्मान को घुस पैटिये को दे देंगे क्या आपको स्विकार है क्या क्या आप स्विकार करेंगे क्या अरे क्या हो गया इस कॉंग्रेस को इस के अना लगता औरंग जेब की आत्मा घुस गई है औरंग जेब बेन और भाईयों मुगलों का सबसे कुरूर बात्सा हुआ था और कोई सरीब मुसल्मान वे अपने पुत्र का नाम औरंग जेब नहीं रखता क्योंकि औरंग जेब ने औरंग जेब ने अपने भाई की या की फिर औरंग जेप ने अपने बाप को कैद कर दिया था और अगर औरंग जेप की कारिस्तानी को देखना हो तो पटना की खुदा बक्त लाइबरेरी में जा करके पढ़िये उसमें साजां की जीविनी के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी साजां कहता है ऐसा कमबक्त पुत्र किसी को पैदा नहो क्योंकि जीते जी तो पानी के लिए साजां को तरसाया था और मरने के बाद भी उसने कहा कि या तो क्या इससे अच्छा तो ये हिंदू है तो जीते जी अपने बड़े बुजुर्गों का सम्मान करता है उनका आदर सतकार करता है करने के बाद स्राद और तरपन करके उनको पित्रों को जल देने काम करता है बैन और भाईयों ये औरंग जेब ने जजिया कर लगाया था हिंदों पे जो तोड़े गए थे कासी विश्वनात का मतुरा में सिक्रिष्ण चन भूमी का ये इसी दुस्ट औरंग जेब ने तोड़े थे और बैन और भाईयों ये औरंग जेब जजिया कर लगाया था कहता था या तो कर दो नहीं तो मुसल्मान बनो उस समय का ये जजिया कर ये वरासा टैक्स का ये जजिया कर है हमें जजिया कर वाली सरकार नहीं चाहिए जजिया कर वाली पार्टी नहीं चाहिए और इसलिए मैं आया हूँ आप से कहने के लिए कि आत्मनिर्वर और विक्सित भारत के लिए देश की आवाज के साथ हमें भी एक जुठो करके चुनाव जिता करके वेज़ा है डॉक्टर संजय जैस्वाल उच्छ सिक्सी चिकित सक है इनके पिता जी भी डॉक्टर मदन परसाद जैस्वाल जी भी हम मैं भी उनके साथ सांसत था डॉक्टर संजय जैस्वाल भी मेरे साथ सांसत थे और साथ साथ बिहास की चर्चा करते थे बिहार के बारे में चर्चा करते थे यहां के उत्थान के बारे में चर्चा करते थे और इसलिए मैं आज आपके पास आया हूँ संजय जैस्वाल के लिए पिसे यह शुरूप से आया हूँ उत्तर बर्देश में भी 14 सीटों पर चुना होने लेकिन मैंने का जाओंगा संजय जैस्वाल के लिए जरूर और बैन और भाईयों इसलिए आपके पास आया हूँ डॉक्टर संजय जैस्वाल को चुना जितागे भेजेंगे अरे दोनों हाथ प्वाके जहां तक मेरी आवाज जा रही है जहां तक आवाज जा रही है दोनों हाथ प्वाकर के मज़े बताओ बैन और भाईयों मैं इसलिए बोल लाओ देखो बने बाद दूंगा कि मेरे आने के पहले आपने यूपी से बुर्डोजर मंगा दिया और ये ये मापियार आतंगबादियों का सबसे अच्छा उपचार है मोदी जी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनेंगे बनेंगे इसके लिए संजय जैस्वाल को जिताना होगा जिताएंगे जिताएंगे कल एक दिन का अमे है एक दिन देश के लिए देंगे इसके लिए आपको एक काम करना होगा जितने लोग यहां पर आए हैं आप से मेरी अपील होगी कल एक दिन 15 घरों में जाकर के जितने सदस्य होंगे वयस्क मत आता होंगे उनसे कमल चुनाचिन पर वोड़ देने की अपील करके और परसों ने मतान के लेके जाना है लेके जाएंगे लेके जाएंगे मैं आस्वस्त हो करके जाओं मोदी को आस्वस्त करो कि यहां से डॉक्टर संजय जैसौल बारी बामत से जितके जाएंगे सेमत हैं तो फिर मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की जैस्री राम जैस्री राम